शेमद हूं रेमेडीज में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि हमारे भारत में 11 तरह की कमाई है जिन पर टैक्स नहीं लगता है जिन पर कोई टैक्स नहीं देना पड़ता है हम सभी को दिली एक्षा इंकम टैक्स बचाने की रहती है इसके लिए नहीं नहीं तरीके भी दूनते हैं हम आपको इगारह ऐसी कमाई के बारे हैं बताएंगे जिन पर भारत में किसी पर करकर कोई टैक्स नहीं लगता है सबसे पहले बचत खाते के ब्याज पर वर्स 2013 में सेक्शन 18 सॉरी सेक्शन 80 सेक्शन 80 TTA पेश किया गया जिसमें सेविंग अकाउंट में एक वित वर्स में अधिक्तम 10,000 उपे तक ब्याज पर टैक्स नहीं लगता है इससे अधिक रकम पर टैक्स लगेगा फिर NRI अकाउं पर मिलने वाला भारत में सौ फिसदी टैक्स फ्री होता है इसमें फिक्स डिपॉसिट और सामाने सेविंग अकाउंट ब्याज दोनों शामिल नरी के लिए यह दोनों टैक्स फ्री है कई NRI UAE या सिंगपूर जैसे देशों में लोन लेते हैं जहां ब्याज दर 2-3 फिसदी है और उस राशी को भारत के NRI अकाउंट में जमा कर देते हैं जिस पर उन्हें आठ फिस्दी से नौ फिस्दी तक का ब्याज हुनता है NRI अकाउंट डिपॉसिट पर TDS भी नहीं करता क्योंकि इसमें किसी भी तरह कोई टैक्स नहीं लगाया जाता है NRI अकाउंट में जमा संपत्ती किसी भी एक देश से दूसरे देश मिलाई जा सकती है फिर प्रॉफिट का एक हिस्सा फिर्म के पार्टनर को देने पर टैक्स अप्लिकेबल नहीं होता है अगर पार्टनर से फिर्म के तौर पर आपने कोई प्रॉफिट कमाया और उसे सैर और प्रॉफिट के तौर पर कुछ हिस्सा पार्टनर को दे दिया जाए तो partner के लिए income tax free होगी तो यह company पहले इस पर tax हजार कर शुकी होती है ध्यान रहे है कि company से मिलने वाली salary tax योग रोड फिर बीमा क्नी maturity एक लेम जीवन बीमा कंपपनी की ओर से maturity पर दी जाने वाली राशी पुर्ण रूरूर्प से tax free होती है अगर उसका premium समस्थ चूर्ड के 2050 से कम है तो फाइनेंस एक्ट 2003 में वए समसोधन के तहर समस्थ चूर्ड के 2050 ज्यादा का प्रीमियम कर योग है उधारण के तौर पर अगर सालाना प्रीमियम 10,000 रुपय है तो टेक्स छूट के दाएरे में आने के लिए समस्थ चूर्ड पचास रुप पिर नियुकता से दिया गया LTA कई कमपणिचारी आपने करमचारी गोल से यदि आपकी कमपनी आपको LTA नहीं देती है तो आप सेलरी का कुछ बाक्स से नियुकता से कह सकते हैं फिर VRS की 5 लाग की राशी अगर किसी वैक्तिने VRS यानि कि वरेंटरी रेतारेमेंट स्कीम लिया है तो 5 लाग रुपे तक की प्राप्तराशी टेक्सरी होगी इसके लिए सब लोग योगी नहीं है किवर सारवजनिक छेती कंपनिया या फिर केंद्र या राजी सरकार की अथ लेकिन इस सर्विस के पांच वर्स के बाद की गए निकासी पर योग होता है कि कई बार निवेशक अपने नौकरी तीन से चार साल के बीतर ही बदल देते हैं और एपीएफ का पैसा निकाल लेते हैं ऐसे हमने टैक्स देना पड़ता है फिर एक साल बाद एक्विटी पर जो होता है वो भी अप्लिकेबल नहीं होता है टैक्स एक साल के बाद शेरों या एक्विटी मिच्वल फंडों को बेचने पर मिलने बाली प्रॉफिट टैक्स फ्री होता है यदि आप खरीदे गए शेर या मिच्वल फंडों को अपने पास कम से कम एक साल तक रखते हैं तो उ मिलने वाला रावांस टैक्स-फ्री होता है कंपणी अपने शेर हूल्ड़र्स को लावांस देने से पहले सरकार को डिविडाड डिस्ट्रिबुशन टैक्स का बुक्तान कर चुकी होती है इसकी वजह से कंपणी के प्रॉफिट में कम हिस्सा मिल्ता है लेकिन जो भी मिलता है वो टेक्स-्री होता है फिर वेडिंग गिफ्ट्स शादी पर उपहर के रूप में मिलने वाली राशी और किमती चीजें भी टेक्स-्री होती है लिखने इसके लिए ज़रूरी है कि अपकी शादे की तारीक और बहार मिलने की तारीक एक जैसी है आप ऐसा नहीं कर सकते कि शादी के एक दो साल बाद उफार के रूप में मिली राशी पर टैक्स छूप का दावा कर सके ऐसा नहीं है इतने दिन बाद नहीं होता है टैक्स भी फिर वस्यत या विरासत में मिली राशी भारत में भी तक किसी तरह का इन्हेरिटेंस टेक्स नहीं है मसलन वसियत या फिर विरासत में मिले संपत्ती यारासी टेक्स फ्री होती है वो आपकी प्रॉपर्टी बन जाती है और उस पर केवल कमाये गए इंट्रेस्ट पर कर देना होता है भारतिय समाज में प्राचीनकाल से वसियत बनाने का गियम है तो यह टेक्स फ्री होता है तो धन्यवाद आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंटी देशे धन्यवाद दो